Hello friends, welcome to your my YouTube channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है या घरों का निर्माण जब होता है उसका जो सबसे इम्पोर्टेंट जो मटेरियल है दोस्तों वो है सीमेंट। ठीक है दोस्तों, आप सबको इस चीज़ का पता ही है कि जो सीमेंट है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन या घर जो भी है कंस्ट्रक्शन जो वर्क है उसका जो सबसे इम्पोर्टेंट जो मटेरियल है वो है सीमेंट। तो दोस्तों, जब हम मकान बनाते हैं या बिल्डिंगों को निर्माण करते हैं तो अपना पूरा लाइफ की कमाई उसमें लगा देते हैं, बट क्या करते हैं, हमें नॉलेज ना होने की वजह से या फिर थोड़ा सस्ते के चक्कर में हम कोई भी ब्रांड उठा के ले आते हैं और उसका यूज़ करवा लेते हैं। क्योंकि आजकल मार्केट में दोस्तों क्या है, बहुत सारी ब्रांडें हैं, बहुत सारी मतलब कि कंपनी आई हुई हैं, नई नई कंपनी आ रही हैं जो इतनी रिलायबल नहीं है। जो कंपनियां रिलायबल है जैसे बिनानी हुई, अल्ट्राटेक, जेके, ये जो कंपनियां हैं बहुत अच्छी कंपनियां हैं। बट स्पेशली मैं रिकमेंड करूंगा अल्ट्राटेक सीमेंट, बहुत ही अच्छी सीमेंट है और हमें अच्छी सीमेंट ही यूज़ करनी चाहिए। दोस्तों, अच्छी सीमेंट हम यूज़ नहीं करते हैं तो देखो क्या होता है, हम थोड़ा सस्ते के चक्कर में आकर क्या है जो मेटल अच्छा यूज़ ना करके जो हम निर्माण करवा देते हैं, बाद में हमें बहुत सारी परेशानियां उठानी पड़ती है। हम मेंटेनेंस के ऊपर पैसा लगाते रहते हैं, वो पैसा थोड़ा जो हम बचत करने की सोचते हैं वो कई गुना बढ़ जाता है। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जब भी आप मतलब कि कंस्ट्रक्शन काम करवाते हैं अपने घर का, अगर आप बनवा रहे हैं या बिल्डिंग में आप इंजीनियर हैं, तो आप जो मेटल है वो अच्छा मेटल ही यूज़ करें, क्योंकि अगर आप अच्छा मेटल यूज़ करोगे तो बिल्डिंग की लाइफ अच्छी होगी, सिक्योर होंगे, वहाँ पे रहने वाले बंदे सिक्योर होंगे। आप मेटल अच्छा नहीं यूज़ करोगे तो आप तो बचत में वो आपको फिर कई गुना महंगी पड़ेगी। तो दोस्तों, मैं रिकमेंड करूँगा कि अल्ट्राटेक जो सीमेंट है बहुत अच्छी सीमेंट है। जो अल्ट्राटेक सीमेंट है इंजीनियर्स चॉइस, आप ये लीजिए और रिलायबल कंपनी है। और आपको पता ही है कि ओपीसी में 33, 43 और 53 जो ग्रेड हैं वो आती हैं। 33 ग्रेड तो आजकल बहुत ही कम आती है, तो ओपीसी 43 और 53 जो आती हैं अच्छा है ये ओपीसी में, तो ये आप ले सकते हैं। और इसके अलावा सीमेंट के अलावा दोस्तों मैं और बताऊंगा कि जो और मटेरियल है वो भी आप अच्छी क्वालिटी का लो, क्योंकि मेटल अच्छा होगा जब भी एक मजबूत मतलब बिल्डिंग का निर्माण हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये थोड़ा हा था मेटल के ऊपर कि मेटल हम अच्छी क्वालिटी का ही यूज़ करें।
जिससे जो बिल्डिंग की जो लाइफ है वो ज़्यादा होगी और वहाँ पे रहने वाले जो बंदे हैं, जो लोग हैं, वो सेफ होंगे। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद, bye bye, thanks for watching.